आज स्सेट करींगे चेमिकल एफट्स ऐथ से पहले ये हमारा फिफ्फ चेप्टर है लब मेरा वाले पार्ट का फिस चेप्टर है स्विल्ब पढ़ाता हूँ किमिस्ट्री तो इसका क्या है ये कैमिकल एफट्स ऐफ ईल्यक्ट्रिक करेंट सिर्ध्नेट चसलंजज Chemical effects of electric current मतलब की electric current का chemistry में क्या use है ऐसे कैसकते हो या फिर chemical reactions से किस तरह electricity बना सकते है यह electricity को किस तरह हम chemical energy में convert कर सकते है दो चीज़ें होती है या जो chemical energy को convert कर लो electrical energy में कहीं देखा है chemical energy को electrical energy में convert होते हुए जो batteries हैं, जो inverter की battery है, car की battery है, इसमें क्या है, chemical reaction ही तो हो रहा है और वो chemical reaction जो chemical energy produce कर रहा है, वो convert हो रही है electrical energy में ठीक है, और electrical energy से chemical reaction होते वे देखाए कभी electrical energy से भी chemical reaction हो सकता है जैसे water को अगर water से हमें hydrogen और oxygen gas बनानी है तो हम क्या करते हैं, उसमें से electricity pass कराते हैं, ठीक, तो wood break हो जाता है hydrogen में और oxygen में, तो ये phenomenon क्या हैं, ये सारे के सारे phenomenon आते हैं, chemical effects of electric current में, कि chemical energy को भी convert करा जा सकता है, electrical energy में और electrical energy से chemical reaction भी करवाया जा सकता है, ठीक है, तो हम यहां क्या लिखेंगे, carrying out chemical reactions, carrying out chemical reactions with the help of electricity, with the help of electric current, पी के सकते हो, current की बात हुरे है, with the help of electric current, तो पहला point तो इसमें क्या हो गया, कि किस तरह, अभी हम इतना है detail में नहीं पढ़ेंगे, कि chemical reaction, यह याला तो पढ़ेंगे, इस पे तो एक का point है भी, कि chemical reaction किस तरह से electricity के help से हो सकता है, दूसरा वाला क्या है, कि हम chemical energy को किसी reaction की convert कर देंगे, electrical energy में, उसके बारे में बहुत थोड़ा सा introduction दे रखा है, तुमारे level पे, क्या introduction दे रखा है, जो batteries use होती है, बस batteries के बारे भी थोड़ा सा दिया हुआ है, कि यह batteries chemical energy को, chemical reaction की chemical energy को convert कर देती है, electrical energy में, ठीक है, तो हम यह रखेंगे energy of chemical reactions या पर chemical energy भी बोल सकते हो इसको, तो energy of chemical reactions is used to produce electricity, तो दो बाते हो गई भई, chemical effect of electric current में, पहली बात की electricity से chemical energy बना दो, या electricity से chemical reaction करवा दो कोई, जो यह पहला point लिखा, या फिर chemical energy को convert कर दो, electrical energy में जैसे batteries हो गई, है ना, या मैं examples लिख देता हूँ दोनों के, इसके सामने लिख देता हूँ दोनों के examples, इसका example क्या है, इसका example क्या है, इसका example हो जाएगा, splitting of water molecule into hydrogen and oxygen gas, splitting मतलब तूटना, splitting of H2O into H2 and O2, तो इसका example यह हो गया, H2O का तूटना H2 और O2 में, दूसरे वाले का example क्या हो जाएगा, batteries हो जाएगा, ठीक है बही, तो यह दोनों बाते clear हो गई हो गई होगी तुमको, दोनों points clear हो गई हो गई होगी, chemical effect of electric current में क्या-क्या हो सकता है, यह चीजें तुम काफी आगे तक पढ़ते चले जाओगे, ठीक है, 9th class में तो मेरे शाल से ऐसा कुछ नहीं है, 9th में ऐसा कुछ नहीं है, जो तुम इसके बारे में पढ़ो, 10th में, 10th में थोड़ा बहुत है, हाँ, कह सकते हो 10th में है, 10th में लेकिन chemical effects नहीं आएगे, फिर सीधा जाके 12th में पढ़ोगे इसको, फोड़ा 11th में, फिर 12th में, तो 11th 12th के लिए पढ़ रहे हो भी तुम, ठीक, तो ये जो chapter है, सीधा जाके कहां आएगा, 11th और 12th में आएगा, 11th में पता भी नहीं चलेगा यह आगया, ठीक, क्योंकि chapter 9 है महाँ पे, तो ये पार्ट छोड़ दिया जाता है जातर उसमें, तो खेर अब भी तो आगे की बाते हैं, 11th में और फिर 12th में electro chemistry के नाम से chapter है, महाँ पे इसको पढ़ोगे, ठीक है, तो अभी 8th के बाद 9th नहीं पढ़ना है, इसलिए इसको बहुत ध्यान से पढ़ लेना, बहुत important chapter है, ये आगे के लिए, क्योंकि यहीं base है, 9-10 में कोई base नहीं है, 11th में जाके एकदम से देखोगे, तो थोड़ा परिशानी हो सकती है, इसलिए जो भी basic चीज़ें, बहुत असान चीज़ें, मश्किल कुछ नहीं है तुमारे level पे, और वो असान चीज़ें अगर पढ़ लोगे, तो आगे असानी होगी, ठीक है, तो अब यहाँ पे जो बात करेंगे हम, वो बात करेंगे कि conductors और insulators की, या good conductors of electricity, conductors of electricity की बात करते हैं, insulator छोड़ते हैं, कि electricity conduct जो conductors करते हैं, जो भी चीज़ें electricity conduct करती हैं, वो conductors कहलाती है ठीक है ये conductors दो type के होते हैं एक ऐसे conductors होते हैं जो free electrons की वज़ा से electricity conduct करते हैं जोने हम metals बोलते हैं metals and non-metals में एक बात मैंने करी थी कि metals are good conductors of electricity देको सारे chapters interrelated होते हैं कोई ना कोई बात पीछे की repeat हो जाती है बाद वाले chapter में इसलिए ध्यान से चीज़ों को पढ़ लिया करूँ ठीक तो अब जो metals हैं वो electricity conduct कर रहे थे हैं बताया था मैंने क्यों कर रहे थे due to the presence of free electrons क्योंकि उसके अंदर free electrons present थे ठीक है और दूसरी चीज़ होती है electrolytes एक तो metals हो गए metals electricity conduct करते हैं metals conduct electricity due to the presence of free electrons तो free electrons की presence की वज़ा से जो metals है वो electricity conduct करते हैं है ना और इसमें example में हम क्या ले सकते हैं copper ले सकते हैं cu इस copper aluminium ले सकते है al ठीक है etc दोनों ही metals जो हैं बहुत अच्छे conductor है electricity के copper की wiring हमारे गर में use होती है aluminium wires overhead wiring के लिए use होते हैं मैं पता चुका हूँ इस बात को दोनों ही बातें ये discuss हो चुकी है ठीक है अब इसमें देखते हैं कुछ metals के बारे में तुमारे यां दे रखा है की नहीं दे रखा या metals के बारे में क्या क्या दे रखा है तुमारे या बस इतना ही दिया है कि conductor होते हैं वही कैसे पता लगा हो कोई चीज conductor है या नहीं है एक tester ले लो ठीक है, या मतलब wire ले लो एक तो पहले ठीक है, wire को जैसे aluminum की कोई चीज है, aluminum की उस पर लपेट दिया, है ना और उसे connect कर दिया एक battery से wire को ठीक, एक battery से connect कर रहा wire को, और फिर उसको एक हिस्सा उसका connect कर दिया एक bulb से, LED bulb ले लो, LED bulb से connect कर दिया ठीक है तो वो और एक तार बैटरी से निकला हूँ LED बल्ब में लगा दिया अगर बल्ब गलो कर रहा है अगर बल्ब गलो करता है तो इसका क्या मतलब है कि यह जो आइरन का टुकड़ा है यह कंडक्टर है बल्ब डारेक्टली गलो भी कर सकता है बैटरी एक तार इदर लगा एक टारे मुलब सेल जो आता है एक तारे देर लगा एक देर लगा एक दा लगा ऑब बैट्री में DJI मे उसके बढ़ जो यह वेज़ कर जाएया गा से अगर बल्ब नहीं जल रहा, कोई ऐसी चीज होगी, जो conduct नहीं करेगी, तो इसका मतलब है कि electricity conduct नहीं करता, वो conductor नहीं है, poor conductor है, ऐसा भी हो सकता है, कुछ चीज़ें good conductor होती है, कुछ चीज़ें poor conductor होती है, good conductor का क्या मतलब है कि, ज़्यादा electricity conduct कराती है अपने अंदर से, poor conductor का मतलब है, ज़्यादा electricity conduct नहीं कराती, good conductors जैसे यह aluminium copper जो है good conductors है, अगर तुम इस पे wire लपेट के और उसके बाद उसको transfer कराओगे, तो bulb जो है बहुत अच्छे से glow करेगा, क्योंकि बहुत अच्छे conductors है, लेकिन ऐसी कोई ज़्यादा अच्छा conductor नहीं लिया, तो वो glow नहीं करेगा अच्छे से, ठीक है, तो इतनी कोई इसमें बात नहीं ती, इसके बाद फिर next है electrolytes, सेकेंड इस electrolytes, electrolytes किसे बोलते हैं, electrolytes हमारे acids भी हो सकते हैं, जो भी चीजें ions में break हो सकती हैं, यह जो metals से electricity conduct कर रहे थे, due to the presence of free electrons, electrolytes electricity conduct करते हैं, due to the presence of ions, ठीक है, तो ऐसे liquids, ज़ातर liquids ही होते हैं, ऐसे liquids जो ions में break हो सकते हैं, वो electrolytes कहलाते हैं, ठीक है, the liquids, which can be dissociated, into ions are called electrolytes, क्या कहलाते हैं, electrolytes कहलाते हैं, जो liquids dissociate हो सकते हैं ions में, उनको हम electrolytes बोलते हैं, और यह ions के presence की वज़ा से ही electricity conduct करते हैं, they conduct electricity due to the presence of ions, ठीक है, तो हम यहाँ पर यह बात लिख सकते हैं, conduct electricity, वो जो थे metals, free electrons की वज़ा से कर रहे थे, यह electricity conduct कर रहे हैं, due to the presence of ions, due to presence of ions, ions के presence की वज़ा से यह electricity conduct करते हैं, ठीक है, तो यह points लिख लेना, कि किसमें ions की वज़ा से electricity conduct हो रहे हैं, और किसमें free electrons की वज़ा से हो रही हैं, तो इस दोनों conductors थे, metals और electrolytes तो type के होते हैं, ठीक है, metals भी होते हैं और electrolytes भी होते हैं, अब, यह इनका कंडक्शन हो गया है इसके बाद आगे आते हैं और क्या है इसमें तुमारे देखना पड़ती है चीह जीजे क्या अधर रॉत दिक्कत हो जाएगी। तो अब देखो example ले लेते हैं इसमें थोड़ा electrolytes के example of electrolytes देख लेते हैं बात यह है बस ions कहीं पर भी present होंगे तो वो electricity conduct कर देगा element या कोई भी liquid होगा तो ठीक है अब देखो इसके examples देख लेते हैं electrolytes के example होता है NACL sodium chloride NACL एक example है किसका electrolyte का लेकिन ये भी ऐसा नहीं नमक कहीं रखा ने C.L. क्या है NACL is common salt जो salt हम घरों में use करते हैं जो salt घरों में use करा जाता है as a table salt use करा जाता है वो NACL कहलाता है NACL उसी को तो कहते है तो वो NACL ऐसा नहीं है तुम ने तुम घर पे check कर रहे हो for example उसको तुमने उसमें दो तार लगा रही है से अभी metal में fit कर रहे थे Metal में लगा रहे थे वैसे तुमने क्या करे दो तार उसमें लगा दिये salt में और फिर देख रहे हो बल्ब दो कर रहा ही की नहीं कर रहा तो नहीं करेगा तुम गहोगे घलत बताये गया हमें यह तो conduct नहीं कर रहा तो भई वो ऐसे ही conduct नहीं करता जब तक ions में break नहीं होगा तब तक Conduct नहीं करेगा Electricity Solid State में हमें यह लेख सकते हैं In Solid State, It Does Not Conduct Electricity In Solid State It Does Not Conduct Electricity किसकी बात हो रही है? NACL की हो रही है कि Solid State में Electricity Conduct नहीं करता तो फिर क्यों हम इसको Electrolites बोल रहे हैं? Electrolite क्यों बोल रहे हैं इसको? Electrolite इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि अगर यह iron में break हो गया तो electricity conduct कर देगा और यह ions में कब break होता है? जब यह Malton State में आता है जब इसको पिगलाया जाता है या तो पिगलाया जाएगा या फिर इसका aqueous solution बनाया जाएगा ठीक है तो हम यहां लिख सकते हैं in molten state molten मतलब पिगला हुआ इन्दी में लिख लेना चाहो तो in molten state और aqueous state या aqueous form aqueous form का क्या मतलब है in water जब इसे हम water में मिला देंगे, add कर देंगे water के अंदर अगर हम इसको water के अंदर add कर देंगे it breaks into ions it breaks into ions and conduct electricity तो ions में break होके electricity conduct करता है यह जब molten state में आता है या फिर पानी में मिलाया जाता है तब electricity conduct करता है यह ठीक है अच्छा यहां पर यहां पर यह बात समझ में आ गई होगी एक और चीज है कि अगर हम ऐसे ही distilled water को देखें distilled water जो की distillation से मिलता है है ना तो distilled water rain water जो होता है वो भी distilled water होता है ठीक है लेकिन यह हम rain water की बात नहीं कर रहे हैं यह हम उस distilled water की बात कर रहे हैं जो laboratories में रखा होता है अगर कभी lab में गए हो तो हमाँ distilled water रखा होगा ठीक है distillation के process से मिलता है वो हमको मतलब की impure water है tap water उसको हमने boil करा boil करा तो water उपर उड़ गया impurities सारी नीचे रह गई उपर उड़ गया मासस को condense करके अलग कर लिया तो यह जो water निकलता है वो distilled water होता है AC का जो पानी निकलता है AC में से जो water निकलता है वो distilled water होता है वो कभी electricity conduct नहीं करेगा तो distilled water कभी भी electricity conduct नहीं करेगा क्यों नहीं करेगा क्योंकि उसके अंदर कोई mineral ही नहीं है कोई electrolyte ही present नहीं है उसके अंदर distilled water के अंदर और जो rain water होता है है तो वो भी distilled लेकिन उसमें electrolytes present होते है कोई ना कोई mineral उसके अंदर रहता है rain water में कोई ना कोई mineral रहता है तो वो electricity conduct करता है और जो tap water घरों में जो पानी आता है उसमें से निकल के जो जमीन में से आ रहा है tap water जो है tap में से निकालते हैं फिर उसको या फिर बाहर से line आ रही है उसमें से जो पानी आता है, वो पानी भी electricity conduct करता है, क्योंकि उसमें भी कुछ minerals present होते हैं, तो distilled water electricity conduct नहीं करेगा, क्योंकि उसमें minerals नहीं हैं, लेकिन उसी distilled water में अगर ये NACL डाल दिया जाए, तो वो electricity conduct करेगा, मतलब distilled water अकेला रखा हुआ है, तो electricity conduct नहीं हो रही, नमक से भी नहीं होगी, सिर्फ distilled water से भी नहीं होगी, तुमने क्या करा, उठा के नमक को distilled water में डाल दिया, अब वो दोनों ही conductor बन गए, अब हम कह सकते हैं कि ये conductor है, क्योंकि ए NACL ions में break हो गया, उसके अंदर जाके, तो इसमें दोनों का कमाल है, NACL का भी water का भी, इसलिए ह अगर उसके अंदर कोई mineral नहीं होगा, water के अंदर, जैसे distilled water होता है, उसमें कोई mineral नहीं होता, तो वो electricity conduct नहीं करेगा फिर भाई, जब तक उसमें कोई mineral नहीं होगा, तब तक वो electricity conduct नहीं करता, ठीक है, आगई बात समझ में, तो यहाँ पे हम ये point भी लिख लेते हैं, distilled water वाला, distilled water do not conduct electricity तो distilled water electricity conduct नहीं करता, क्यों नहीं करता, due to absence of minerals, minerals नहीं होंगे, तो आएंस नहीं मनेंगे ठीक है, एक point यह लिख लेना, कि distilled water जो है वो electricity conduct नहीं करता है, ठीक है, do not conduct electricity, लेकिन distilled water को हम NACL मिला दें उसके अंदर, वो electricity conduct करने लगेगा तो कोश्चन आ सकता है वाई, इसमें से कौन सा conductor है, कौन सा conductor नहीं है, ऐसे questions आ सकते हैं, तो उसमें distilled water अगर option मेंगे, आएगा, तो वो conductor नहीं होगा, ठीक है, लेकिन अगर NACL plus distilled water आएगा, तो वो conductor हो जाएगा, NACL plus distilled water, तो NACL को अगर हमने distilled water में मिलाया, तो अब यह conductor बन जाएगा, अब यह conductor की तरह behave करेगा, बस का conductor नहीं, electrical conductor, है न, वहीं हमारे जोग सैसी होते हैं, ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं फिर, देख लेते हैं, और क्या-क्या चीज़े हैं इसमें, तो जो यह electrolytes हैं, electrolytes में एक और point लिख लो, कि electrolytes comprises of, electrolytes क्या-क्या हो सकते हैं, सिर्फ salts ही नहीं होते हैं, acids भी हो सकते हैं, मैंने बताया था, यह बात में लिखवाना बूल गया, comprises of acids, acids भी तो ions में break हो सकते हैं, H plus ions में, इसी लिए वो electricity conduct करते हैं, acids, bases and salts, तो acids भी होते हैं, electrolytes, bases भी होते हैं और salts भी होते हैं, और यह सभी electricity conduct करते हैं, acid भी electricity conduct करेगा, base भी electricity conduct करेगा, salt भी करेगा, लेकिन कब करेगा, जब ion में break होगा, dry HCl gas conduct नहीं करती electricity, एक और पॉइंट लिख लो Dry HCl Gas Do not conduct electricity HCl क्या है? HCl एक CID है? Hydrochloric Acid वो जो मतलब originally होता है वो gas की form में होता है, HCl Gas होता है तो जब हो HCl Gas की form में होता है तो electricity conduct नहीं करता क्योंकि अभी वो water में नहीं मिला है और जब तक water में नहीं मिलेगा तब तक ions में नहीं break होगा, है ना, do not conduct electricity as in absence of water, क्यों नहीं करता, क्योंकि water की absence में, as in absence of water, it do not break into ions, क्योंकि ये ions में break नहीं हो सकता, और जब तक कोई चीज ions में break नहीं होगी, तब तक वो electricity conduct नहीं करेगा, ions क्या होते हैं, ions बता ही नहीं है, मैं ती दिर सा ions कर रहा हूँ, ions का मतलब होता है, positively charged और negatively charged atoms को हम ions बोलते हैं, चाहो तो इस बात को कहीं लिख लो, कि जो positively charged atoms होते हैं और negatively charged atoms होते हैं, वो ions कहलाते हैं, जैसे na plus, na cl जो break होता है ना, वो na plus और cl minus में break होता है, तो na plus एक positive ion है, cl minus एक negative ion है, तो ion क्या है, charged atoms को हम ions बोलते हैं, electrically charged atoms, जब charge होगा इसके उपर, तो electricity conduct भी करेगा, electrically charged atoms को ions बोला जाता है, ठीक है, तो ions क्या है, electrically charged atoms है, electrically charged atoms को हम ions बोलते हैं, ठीक है, अर योगी बात समझ में, यह होई गया, और तो इस बात को हम लिख सकते हैं, यहांसे conclusion निकला, कि अगर small amount of mineral salt water में present होगा, तो वो electricity conduct करेगा, बिना उसके electricity conduct नहीं करेगा, अगर small amount भी आ जाएगा mineral का water के अंदर, तो वो electricity conduct करने लगेगा, ठीक है, तो इसको star बनाके इस बात को लिख लेना, small amount of mineral, जैसे अभी NaCl आया था, small, अच्छा यह आयन का example नहीं लिया, Na plus and Cl minus, यह आयन का example होगे दोनों, यह positive ion है यह negative ion है, positive ion के लाता है, negative ion anion के लाता है, यह आगर study करोगे तुम लोग यह आ सकता है, पढ़ लिया हो तुमने, small amounts of mineral, present in water, यहां से यही तो पता लगा हमें, कि अगर small amount present है water के अंदर, तो वो इसको conductor बना सकता है, makes it a conductor, ठीक है भई, बात समझ में आ गई होगी, कि इसको conductor बना सकता है, और इस में से कुछ खास दिया नहीं है, अच्छा, यहां पर एक activity दी हुई है, बुख में तुमारी, बूजो की activity, इसने क्या करा वही, इसने wires को लेके, wires के दो terminal होते हैं, positive और एक negative, बैटरी से connect करेगा, तो जो positive terminal से connect होगा, उसे हम positive end बोलेंगे, जो negative से connect होगा, वो negative के लाएगा, तो positive negative इसने पोटेटों में गुसा दिये दोनों, ठीक है, positive end भी और negative end भी, और इसने battery on कर दी, ठीक, battery on कर दी और आदे घंटे के लिए छोड़ दिया उसको, तो इसने ये देखा कि जो positive electrode है, वहाँ पे green point बन जाएगा, तो अगर, और फिर बाद में ये देखा, बलब ये बहुत बार करा हैं, इन्होंने experiment बूजो ने, बूजो और पहली दो लोग हैं, ठीक है, पहली बूजो, ठीक है, तो ये दो लोग हैं, तो आई बुक में पहली बूजो ही नाम दिया हुआ है, तो ये पहली बूजो जो हैं, इन्होंने एक experiment बार-बार करा, इन्होंने क्या करा, positive terminal को और negative terminal को, जैसे मैं बता दूँ कैसा positive तर्मिनल होगा कैसे नेगेटिव टर्मिनल होगा थोड़ा बना लेते हैं इसको ज़र बना लेते हैं बैटरी को इस तरह से शो करा जाता है ठीक यह नेगेटिव होता है यह पॉजिटिव चोटा वाला नेगेटिव बड़ा वाला पॉजिटिव ठीक है तो अब ये जो इस तरह से है बैटरी से connected है ये है ना ये wires सारे हैं बैटरी से connected यहाँ इसने यालू रख दिया काटके इस potato में इसने दोनों ends को इस तरह से insert कर दिया बैटरी का switch on है switch लगा जेते हैं यहाँ पर for example ये switch है ये on है इसका मतलब होता है switch on है ठीक इधर ये positive terminal है ये negative कला है ये negative की तरफ से आ रहा है हां तो अब इन्होंने ये देखा कि यहाँ पे green spot बन गया green से तो मैंने ये बना लिया ठीक है यहाँ पे इन्होंने ये देखा कि ये green spot बन गया ठीक है इस point पे एक green spot create हो गया और इन्होंने ये देखा कि हमेशा positive end की तरफ green spot बन रहा है तो इन्होंने कहा अगर हमें किसी का positive end पता करना है किसी भी wire का positive end पता करना है तो हम इस activity से कर सकते है potato वाली activity से potato में दोनों wire को घुसा दो जहाँ पे green hole create हो जाए green spot create हो जाए वो हमारा क्या होगा positive point होगा positive pole होगा positive pole ही कहलो positive end होगा तो ये positive end हमेशा green spot देगा potato में इस activity से पता चला ठीक है ये सब इसमें potato लिख लो ये potato है activity को explain नहीं कर रहा है मतलब लिखवा नहीं रहा है explain तो कर दिया है ये switch है इसका battery का ये battery है ठीक है तो इन्होंने जब experiment conduct कर रहा तो green spot कहा मिल रहा है मेशा positive end पे तो green spot is always at positive end ठीक है potato में green spot कहा मिलेगा हमेशा positive end पर मिलेगा और यहां से हम कहते हैं कि positive end पता करने का तरीखा हो गया ठीक है ऊपर हम heading भी ये डाल सकते हैं क्या डाल सकते हैं किसी भी सर्केट का determining call positive end किसी भी सर्केट का positive end sir करने का तरीखा यह होता है ठीक है समझ में आगे जही है positive end determine करने का तरीखा यह होता है क्या होता है कि battery में wire लगा के एक ende दर पॉटेटों में लगाए एक एंड दिल लगा दिया जहाँ पे green spot बन रहा है वो हमारा क्या होगा positive end हो चाहेगा ठीक है बई तो ये तुमारा conductors वाला part complete हो गया अब conductors वाले part से आगे आते हैं थोड़े से कुछ phenomena देख लेते हैं जो मतलब की electricity से होते है chemical reactions ऐसे chemical reactions जो electricity से होते हैं और ये तो बताई दिया कि chemical reactions से electricity कैसे produce होती है बैटरी से होती है है ना तो ये देख लेते हैं कुछ chemical phenomena जो की electrical current से carry out करे जा सकते हैं ठीक ठीक ऐसे मैं रब कर रहा हूँ adding phenomenons carried out या chemical phenomenon लिखो बलकी chemical phenomenon ये थोड़ा कट रहा हो तो सी है ये chemical phenomenon लिखा हुआ है chemical phenomenon carried out by electric current तो electric current से हम कौन-कौन से chemical phenomena कर सकते हैं मैंने बताया था कि इसमें दो चीज़े हैं या तो chemical energy convert होगी electric current में electric energy में या पर electrical energy को हम यूज करेंगे कोई भी chemical reaction करने में ठीक है चलो इस पर बढ़ते हैं फिर आगे तो इसमें एक दे रख्या है electroplating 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 जहां तक मुझे याद है metals non-metals में मैंने discuss करी थी है ना तो electroplating में क्या होता था किसी एक metal की plating कर देते थे एक किसी एक metal की layer लगा दिया करते थे दूसरे metal के ऊपर जैसे example galvanization क्या हो जाएगा example galvanization galvanization क्यों होता है galvanization होता है पहली बात तो galvanization होता क्या है galvanization होता है zinc की layer को iron के उपर लगा देना iron के उपर layer को बिचा देना एक तरीख से ठीक है वो कहलाता है galvanization क्यों करा जाता है galvanization zinc की layer क्यों लगा रहे है iron के उपर ताकि उसमें रस्टिंग ना हो, उसको रस्टिंग से प्रिवेंट करने के लिए, ठीक है, तो लेयरिंग आफ जिंक, गैर्मनाइडेशन क्या है, लेयरिंग आफ जिंक on iron articles क्यों करी जा रही है, to prevent them from corrosion, तो corrosion से prevent करने के लिए, corrosion prevent करने के लिए, क्या कर रहे हैं, जिंक की लेयर लगा रहे हैं, किसके उपर, iron के article के उपर, ठीक हैं, आगे आते हैं, और क्या दिया है, इन्होंने इसमें, और दिया है, chromium plating, ठीक है, chromium plating शायद मैंने वहाँ भी बताई थी, chromium plating में क्या होता है, chromium plating देखा होगा कि जो bike के handles हैं, वो shiny से दिखते हैं, steel की तरह दिखते हैं, shiny, shiny से, या bike का handle भी, बहुत shiny सा दिखता है, steel की तरह, तो होता तो वो लोहे का है, तो करते क्या हैं, उस लोहे के उपर, उस iron के उपर, chromium की plating कर देते हैं, chromium की layer लगा देते हैं, plating का मतलब chromium की layer लगा देते हैं, तो वो कहलाता है chromium plating, क्यों करते हैं वो भी, उसको corrosion से बचाने के लिए, और अच्छा appearance देने के लिए, अच्छा look देने के लिए, handles को, हमें chromium plating करते हैं, ठीक है, तो दूसरा क्या हो गया, chromium plating हो गया, पहला थ देशन, दूसरा है chromium plating, chromium plating, ठीक है, तो chromium plating में क्या कर रहा है, applying the layer of chromium, chromium metal है, जैसे zinc metal है, वैसे chromium भी metal है, ठीक है, 24th नंबर पर आता है यह प्रेक्टेबल में, जो chromium metal है हमारा, तो layering of chromium, on the surface of iron, to give it a good appearance, एक अच्छे appearance देने के लिए, या shiny appearance देने के लिए, और appearance भी अच्छा हो गया, और वो corrosion से भी बज़ गया, and prevent it from corrosion, यह रस्टिंग, रस्टिंग याद है न, जंग जो लग जाती है, आइरन में, उसको रस्टिंग बोलते हैं, prevent it from rust, तो यह chromium plating हो गई, electroplating में galvanization और chromium plating, ऐसे ही एक और है, anodizing, क्या है, anodizing, anodizing में क्या करते हैं, anodizing में aluminium oxide की layer लगाते हैं, aluminium articles के उपर, कोई भी aluminium का article है, उसको anode बना, अच्छा, आज़े, वो anode cathode बाद में discuss कर लेंगे, anodizing में यह लिख लो तुम बस, कि layer of, layering of, aluminium oxide, यहाँ पर aluminium oxide की layer लगा रहे हैं, on the surface of aluminium, on the surface of aluminium, ठीक है, आगई बात समझ में, aluminium की surface पे, aluminium oxide की layering कर देना, anodizing कहलाता है, तो यह हमने तीन पढ़ लिया, एक galvanization, chromium plating, और anodizing, यह तीन चीज़ है, अभी और भी हैं, जिसमें हम electricity का use करेंगे, chemical reactions करने के लिए, इसमें ही एक चीज़ होती है, refining of copper, है वो भी electroplating की तरह, क्योंकि महाँ पे हम copper के उपर ही copper बिछा रहे हैं, अभी पता करते हैं, copper पे copper के बिछा रहे हैं, तो refining of copper भी इसी में आता है, ठीक है, तो refining of copper देख लेते हैं इसके बाद, refining of copper, copper की refining, है ना, तो copper की refining में क्या होता है, copper की refining का मतलब है, देखो, ऐसा होता है, कि मैं अभी बता रहा था है, extraction of metals की बात चल रही थी, कि metals को अलग कैसे करेंगे, किस chapter में इस है, तो last chapter में बात चल रही थी, last chapter में जो हम पढ़ रहे थे, coal and petroleum वाले में, वहाँ बता रहा था कि coke जो यूज होता है, वो extraction of metals में यूज होता है, metal को कहीं से निकालने में, खेर उससे related नहीं है, बस metal को ore में से निकालने वाली बात है यहाँ पे, और में से जब metal निकाल लेते हैं तो उसके बाद भी वो impure रहता है, अब उस impure metal को pure कैसे करना है, ठीक है, वही impure metal बहुत सारा copper तुमारे पास आ गया, impure है वो, अब तुम्हें से purify करना है तो वही refining of copper कहलाता है, क्या purifying of, या purification of impure copper, purification of impure copper, तो impure copper का purification कहलाता है refining, ठीक है वही, refining of copper is purification of impure copper, किस तरह से करेंगे हम purification impure copper का, यह पूरा अब तुमारे बुक में दे रखा, इसलिए method बताना पड़ेगा, activity पूरी, देखो इसमें क्या करते हैं, किस तरह से करेंगे, किदर कि तरफ खड़ते हैं, यह एक container type का है, जिसमें हमने, अब हम copper की refining कर रहे हैं, तो copper sulfate fill कर लेते हैं, क्या fill कर लेते हैं, copper sulfate, CuSO4, हमने क्या fill कर लिया है, copper sulfate, CuSO4 किसे बोलते हैं, copper sulfate को CuSO4 बोला जाता है, copper sulfate, ठीक है, CUSA4 क्या है, copper sulfate है, यह जो पूरे में solution है, यह किसका है, copper sulfate का है, ठीक, अच्छा कोई भी जो electrolytic process होता है, कोई भी electrolytic process होता है, इसमें दो चीज़े होती है, दो ends होते हैं, battery में भी दो ends होते हैं, cathode और anode, एक दो electrodes होते हैं, यह कह सकते हो, एक electrode positive electrode होता है, और एक electrode negative electrode होता है, तो जो positive electrode होता है, वो बोला जाता है anode, और जो negative electrode होता है, उसे बोला जाता है cathode, ठीक है, तो electrodes, यहाँ पे हम negative electrode ले लेंगे किसका? स्वरी, positive electrode हम ले लेंगे किसका, copper का, ठीक है, बलकि इधर positive मतलो, इधर negative वाला ही लो तो यहां हम negative electrode ले लेंगे, copper का, ठीक, यह pure copper है हमारे पास तो impure था, भाई हमाहें में क्या करना है, impure copper को purify करना है इंप्योर copper को purify करना है, तो हम क्या करते हैं कि कहीं से pure copper की पतली सी strip लाते हैं, thin strip लाते हैं इसकी और इससे क्या बना लेते हैं, cathode बना लेते हैं, ठीक है, तो pure copper का बन गया हमारा negative electrode जिसको हम बोलते हैं, cathode negative electrode, negative electrode को क्या बोलोगे, cathode बोलोगे, negative electrode को, ठीक है बई, तो negative electrode तुमारा cathode हो गया, और किसका बना हुआ है, pure copper की thin strip का बना हुआ है, यहां तक बात समझ में आ गई होगी, अब यहां मैं impure copper ले लूँ, जो मेरा positive electrode है, उसको मैंने ले लिया impure copper, अब यह देखते रहे हैं, क्या होगा क्या नहीं होगा इसमें, तो यह हमारा positive electrode है, positive electrode, इसको हम anode बोलते हैं, और anode हमने किसका लिया है, impure copper का, जो हमें impure copper मिला था, extraction of metal से, वो impure copper का लिया है हमने anode, ठीक है, इसको जरा electrolyte को दुबारा से बना देते हैं, यह तुमारा electrolyte बनाया था, copper sulfate, यह जो fill करा है, liquid यह क्या है, electrolyte है, हम copper sulfate बोलते हैं, ठीक है, copper sulfate किसकी तरह use हो रहा है है, electrolyte की तरह, electrolyte क्या होते हैं, जो ions में break हो जाते हैं, electricity पास करने से, ठीक है, यह हमारा negative electrode है बई, यह यहाँ से battery से connect होगा, negative part से, जो negative electrode होता है, वो negative part से connect होता है, जो positive electrode होता है, वो positive part से connect होता है, यह connect हो गया किससे? positive parts से, ठीक है, तो इसे हमने positive से connect कर दिया, क्योंकि यह node वाला positive से connect होगा, यह battery है हमारी, ठीक है, अब देखो, अब यह तो हमारा पूरा setup हो गया, तो setup में क्या-क्या है? setup में एक negative electrode है, एक positive electrode है, और उसके यह जो container है, उसके अंदर एक solution भरा हुआ है, जिसको हम electrolyte बोल रहे हैं, और यह battery है, यह क्या है हमारी? यह battery है, तो यह पूरा setup हो गया, पहले तो इसको draw कर लिना है, वीडियो पॉस्ट करके, इसको draw कर लो पहले, ठीक है, फिर आगे आते है, अब क्या हुआ, जब हमने switch on करा, इसमें से electricity pass हुई, electricity pass हुई, तो यह जो copper sulfate था अंदर, इसमें Cu2 प्लस ions में break हो गया है, और SO4 2- में break हो गया, Cu2 प्लस, SO4 2-, Cu2 प्लस, SO4 2-, copper sulfate है, तो Cu2 प्लस और SO4- ions में यह break हो गया, copper sulfate जब इसमें हमने electricity pass कराई, वैसे भी solution जो होता है, किसी भी चीज़ का, तो वो break हो जाता है, ions में, तो यह copper के ions थे और sulfate के ions थे, अब यह जो copper के ions होते हैं, यह जाके चुपक जाते हैं, क्योंकि positive हैं यह, positive हैं तो यह जाके चुप ions कहां चुपक जाएंगे सारे, इस cathode पे, यह भी यहां से जाएगा और यहां चुपक जाएगा जाके, तो यह सारे के सारे positive ion cathode पे चुपक जाएंगे, अब जब यह positive ion cathode पे जाके चुपक गए, तो क्या होगा, कि यहां कमी हो जाएगी positive ions की, वैस solution में कमी हो जाएगी न पढ़िए जब सारे के सारे स्पेर चुपक रहे हैं तो यह जो इंप्यूर कॉपर है अब यह क्या करेगा यह टूटना शुरू होगा ठीक है यह जो इंप्यूर कॉपर है यह ब्रेक हो ना शुरू होगा sì you to कॉप्लस आइंस देगा यह जो blue वाले में बना रहा हूं यह समें से निकल रहे हैं क्योंकि यहां से कम हो रहे हैं तो अब यह देना शुरू करेगा copper ions क्योंकि यह सब तो चले गए थे उस पर यह देगा फिर उसके बाद भाई वो भी positive है तो वो भी चले जाएंगे दर की तरफ इनकी जगा आके इनकी जगा लेके वो भी चले जाएंगे ठीक है भी यह भी इसकी जगा ले लेगा और यह भी चला जाएंगे सबके सब वापस तो यह वाला जो है यह copper ions बनाता रहेगा copper ions इस वाले पर जाते रहेंगे इंप्योर में से copper ions निकलते रहेंगे और वो pure वाले पर जाते रहेंगे ठीक है इंप्योर में से निकलते रहेंगे और pure पर जाते रहेंगे तो एक टाइम क्या आएगा समझ में आगई बात क्या हुआ electricity battery on करी electricity supply हुई copper sulfate तूड़ गया copper ion में और sulfate ion में वो copper ion positively charged थे वो positive व कमी हो गई positive ions की positive ions कि कमी हो गई तो इस आणोड ने positive ions देना शुरू करें पर आणोड ने positive ions देना शुरू कर दिये यह बदी जाने लगे इसके उपर यह देता रहा यह जो एनोड है हमारा यह चूटी प्लस क्योंकि copper है ने यह देखने को मिलेगा इसमें से निकलते रहे इस पे जाते रहे ठीक है यह होता रहेगा थोड़ी देर बात क्या होगा कि यह देखोगे इज़र का नोट कर लिया होगा सब यह देखने को मिलेगा कि यह जो थिन स्ट्रिप लगाई थी तुमने जो कॉपर की थिन स्ट्रिप लगाई थी कॉपर की जो थिन स्ट्रिप लगाई थी इस पे बहुत सारे आयंस लग जाएंगे ठीक है बहुत सारे आयंस इकटा हो गए होंगे तो ये बहुत थिक हो जाएगी चुपक के इस पे बहुत सारे आयंस चुपक गए होंगे तो ये एकदम थिक हो जाएगी ठीक है सारा का पर Purified Copper आके इसके उपर चुपक जाएगा Copper ही तो होगा सिर्फ है ना सारा Copper इसके चुपक जाएगा और ये जो broad थी ये पूरा तूट जाएगा ये जो बड़ी वाली थी इसमें सारा Copper निकल गया तो अब सिर्फ impurities बची तो ये impurities बची उसको हम यह एक अटा कर लेते हैं वो कहलाता है anode mud तो क्या हुआ थोड़ी देर बाद ये जो electrode था impure वाला पूरा गायब हो गया सारा Copper कहा निकल के चला गया इसमें से निकल के चला गया pure वाले पे और यहाँ पे हमें क्या मिल गई anode mud मिल गई है यहाँ ठीक है तो ये process समझ में आगया होगा थोड़ा सा लिख लेते हैं इसके बारे में इसको बना तो लिए ही होगा है ना कुछ points इसके बारे में लिख लेते हैं यहीं आ जाएंगे points copper sulfate is an electrolyte copper sulfate को electrolyte की तरह लिया है copper sulfate electrolyte है breaks यह break हो जाता है लिखते रहें ना breaks into ions क्योंकि समझ तो लिया है breaks into ions कौन कौन से ions Cu2 plus and SO4 2 minus ions ठीक है तो पहला point क्या हो गया है कि CuSO4 electrolyte की तरह यूज हो रहा है then electrolyte जो कि break हो रहा है ions में Cu2 plus और SO4 2 minus ठीक pure copper is cathode pure copper को हमने क्या ले लिया है pure copper को cathode की तरह ले लिया है pure copper cathode की तरह ले लिया ठीक है यानि की positive electrode यह positive लिखा है मैंने positive electrode ठीक positive electrode तो जो Cu2 plus ions है Cu2 plus ions are moving अर sticking लिख लोबल की चुपक जाते हैं जाके are sticking to cathode, cathode पर जाके चुपक रहे हैं जो Cu2 plus ions है ठीक है फिर last point impure Cu impure Cu is anode उसको हमने anode sorry negative था है negative लिखना है यहापे वो negative तो लिया था हमने वाला cathode जो था तो impure Cu is an anode उसको हमने anode माल लिया यानि की positive electrode यह क्या कर रहा है giving missing Cu2 plus यह give कर रहा है दे रहा है giving missing Cu2 plus to CuSO4 CuSO4 में से जो Cu2 plus जा रहे हैं इदर वो missing Cu2 plus कौन दे रहा है CuSO4 को यह impure वाला copper दे रहा है तो यह 3 points हो गए ठीक है यह 3 points हो गए पहला point क्या था copper sulfate electrolyte की तरह use हो रहा है और वो ions में break हो रहा है Cu2 plus और SO4 2 minus में pure copper cathode है यहाँ पे जिसको हम negative electrode कह रहे हैं और इस पे क्या हो रहा है जो Cu2 plus ions है वो जाके stick हो जा रहे है cathode पे और impure copper anode है जो की positive electrode है यह क्या काम कर रहा है यह missing copper ions को missing Cu2 plus supply कर रहा है CuSO4 को ठीक है फिर last point हम क्या लिखेंगे after a certain period of time यह last point यहाँ पे लिख ले ना fourth point तबसे last point यह है last point यहाँ लिख दे रहा हूँ है ताकि तुम्हें confusion ना हो after a certain time यह जो cathode है cathode rod cathode की जो rod है becomes thicker ठिक हो जाती है and anode rod vanishes anode की rod जो है वो vanish हो जाती है गायब हो जाती है क्योंकि सारा copper निकल गया उसमें से sleeve vanishes vanish हो जाती है and impurities और impurities रह जाती है and impurities remain as anode mud anode mud की definition उपर लिखी हुए anode e mud तो anode mud की तरह से क्या रह जाता है उसमें कहाँ बई anode mud की तरह से क्या रह जाता है वहाँ पे impurities रह जाती है तो यह चारो point note कर लेना मेरे ख्याल सी समझ में आ गया होगा अच्छे से refining of copper ठीक है दुबार वीडियो रिपीट करो दुबारा सुन सकते जो मैंने बोला समझ में आ जागे एक बार और समझ लोगी तो ठीक है तो यह clear हो गया तुमारा अब आगे बढ़ते हैं एक और यहाँ पे है एक और फिनॉमेना है last refining of copper के बाद की splitting of water into hydrogen and oxygen उसमें भी electricity का use होता है ठीक है splitting of water in hydrogen gas and oxygen gas ठीक है तो second phenomenon splitting of H2O in H2 and O2 H2 क्या है hydrogen gas है O2 क्या है oxygen gas है reaction क्या है reaction यह होता है कि H2O पड़ से जब तुम electricity उसके reaction मैंने क्यों नहीं बताया उसका reaction थोड़ा complicated है ions-wions वाला है उसको discuss नहीं करा है अभी 10th class में आ जाएगा यह वापस ठीक है तो जब water में से electricity pass कराई जाती है तो वो hydrogen hydrogen और oxygen gas में break हो जाता है अभी cathode अनोड तुमने पढ़ लिया ठीक है तो cathode पे बनती है hydrogen gas यानि कि negative electrode पे hydrogen gas बनती है 7CRT में लिखा हुआ है तुमारी और अनोड यानि कि positive electrode पर oxygen gas बनती है तो positive electrode पे oxygen gas बनती है और negative electrode पे hydrogen gas बनती है ठीक है इतनी बात समझ में आ गई होगी अब इसमें इसको भी थोड़ा सा डाइग्राम बनाके देख लेता है इसका क्या होता है इसमें इसमें हम क्या कर रहे है इसमें भी एक container ले रहे है और उसमें water fill कर दे रहे है क्या fill कर रहे है water ठीक है तो हम क्या fill कर दे रहे है इसके अंदर water fill कर दे रहे है water से ही करना है में reaction एक यहाँ पे एक cathode लिया जाएगा एक anode लिया जाएगा जिसे की होता है, है ना, ये cathode ले लिया, इधर anode ले लिया, ठीक, अब यहाँ बननी है gases, ठीक है, अब जो यहाँ gases बननी है, तो वो gases उड़ सकती है, वो gases उड़ सकती है, तो क्या करेंगे, वो gases ना उड़ें उसके लिए, test tube लगा देंगे इसके उपर, एक test tube यहाँ लगा देंगे, और एक test tube यहाँ लगा देंगे, ठीक है भई, दो test tube लगा दिया हमने इसके उपर, ताकि वो gases उड़ें ना, और यह connect कर दिया इसको यहाँ बैटरी से, ठीक है नेगेटिव एलेक्टरोड से कैथोड कनेक्ट हो गया यह कैथोड है अब तो पता हिए कैथोड कौन सा है अनोड कौन सा है कैथोड नेगेटिव होता है नेगेटिव एलेक्टरोड और एनोड होता है पॉजिटिव एलेक्टरोड भी पताया था एनोड पॉजिटिव होता है cathode negative होता है तो भाई जब H2O में से electricity pass कराई जाएगी तो reaction के according H2 बन जाएगी यहाँ पे यहाँ hydrogen gas बन जाएगी और यहाँ पे anode पे oxygen gas बन जाएगी यहाँ बबल्स की form में तुमको मिल जाएगी थीक है यह तुमारा हो गया formation of water with the help of formation of hydrogen and oxygen from water with the help of electricity हम क्या पढ़ रहेते हैं सम कॉमन फिनोमेन जिसमें electricity use होती हो ठीक है अच्छा यहाँ पे एक और चीज़ है कि hydrogen जादा produce होगी oxygen के ठीक है amount of hydrogen produced इस point को लिख लेना star बना के amount of H2 gas produced hydrogen gas produced is twice the amount amount of oxygen gas तो hydrogen gas जो बनेगी उसका amount double होगा oxygen gas के amount के ठीक है यहां तक यह समझ में आ गया होगा तो और तो कुछ नहीं है इसमें देख लेता है मेरे खाल से चैप्टरी खतम हो गया है तुमारा यहां पर यह कह रहा है जो electroplating की factories होती है तो उनका जो मतलब end में जो बच जाता है जो भी चीज़े मतलब क्या कहता है वेस्ट जो बच जाता है उसको dispose करने के लिए कुछ ना कुछ इंडिस्ट्री में कैमिकल इंडिस्ट्री में तो उसको dispose हमें कुछ guidelines को follow करते हुए करना होता है जैसे कि अगर कोई poisonous चीज़े तो उसको हम क्या करते हैं किसी ऐसी चीज़ से को एर हम inhale करेंगे उसमें ठीक है तो उस एर में भी सई चीज़े जानी चाहिए खराब नहीं जानी चाहिए मतलब ऐसा नहीं है कि पानी में नहीं बहा पारे तो उड़ा दें उपर तो यह भी नहीं कर सकते तो इसलिए treatment बहुत जरूरी होता है वेस्ट को निकालने से पहले उसका treatment बहुत जरूरी होता है ठीक है चलो ठीक है सेप्टर में तहीं रखते हैं और chemistry वाला part complete हो गया है चलो कर